Hello students, once again you are most welcome to your favorite YouTube channel U S classes. और this video is for class twelfth maths students. और इस वीडियो में यहाँ पर देख रहे होंगे आपने, मैंने कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर लिखे हुए हैं। Actually this question is related to matrix multiplication, ठीक है ना। ये क्वेश्चन जो हमारे हैं वो मैट्रिक्स multiplication से रिलेट करते हैं। इन द लास्ट लेक्चर और इन द लास्ट वीडियो, ठीक है, we have to discuss about the properties of matrix multiplication. यहाँ पर हमने प्रॉपर्टीज ऑफ मैट्रिक्स multiplication में पढ़ा था और उससे पहले वाले वीडियो में हमने मैट्रिक्स multiplication को सीखा था कि हम टू मैट्रिक्स का कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैंने यहां पर कुछ क्वेश्चंस लिखे हुए हैं जिसको कि हम मैट्रिक्स multiplication की हेल्प से सॉल्व करेंगे। तो चलिए सबसे देखते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वो फर्स्ट को। फर्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप यहां पर देख रहे होंगे, फर्स्ट क्वेश्चन यहां से आप नोट कर सकते हैं, देख सकते हैं इसको, ठीक है ना। क्वेश्चंस क्या है, फाइंड एक्स एंड वाई, यानी एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। If two x plus three y equal to two three four zero और three x plus two y equal to two minus two minus one minus five. तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को मैं आपसे डिस्कस करता हूं, बड़ी इजीली आप समझ सकते हैं कि इस तरह के क्वेश्चन में एक प्रॉब्लम हमारे सामने जो आती है वो ये आती है कि हम समझ नहीं पाते कि यहाँ पर जो एक्स वाई लिखे हुए हैं एक्चुअली मैट्रिक्स के क्वेश्चन में, ठीक है ना। जब हम मैट्रिक्स के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो एक प्रॉब्लम ये आती है निकलकर, हम समझ नहीं पाते हैं कि एक्स और वाई हमारे जो है वो मैट्रिक्स होंगे या फिर हमारे कोई स्केलर्स होंगे। तो देखिए ऑब्वियसली थोड़ा सा हम इसको वेरीफाई करने की कोशिश करते हैं कि राइट साइड में आपका मैट्रिक्स लिखा हुआ है, ठीक है ना। राइट साइड में अगर मैट्रिक्स है तो बट ऑब्वियस है कि लेफ्ट साइड में भी मैट्रिक्स होगा, और लेफ्ट साइड में मैट्रिक्स होगा तो इट मे बी पॉसिबल कि सिर्फ एक्स मैट्रिक्स हो। तो इसको थोड़ा सा और हम वेरीफाई करने की कोशिश करते हैं कि यहां पर टू मैट्रिसेस का सम ही मैट्रिक्स हो सकता है। ऐसा नहीं है कि यहां पर एक्स मैट्रिक्स हो गया आपका और वाई हमारा स्केलर रहेगा। तो किसी मैट्रिक्स में हम स्केलर को ऐड नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर मैं आपसे कहूं कि टू को हम वन थ्री फाइव जीरो में ऐड करें तो इट इज नॉट पॉसिबल, ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना। तो बाय दिस या सिमिलरली इसी तरह से वाई मैट्रिक्स हो जाए और एक्स स्केलर हो, ये भी पॉसिबल नहीं है। तो यहां पर बड़ी आसानी से समझ सकते हैं कि जो हमारे एक्स और वाई होने वाले हैं वो हमारे मैट्रिक्स होने वाले हैं। तो पहली चीज यानी जो हमारा एक्स और वाई का जो आंसर आने वाला है वो मैट्रिक्स फॉर्म में आने वाला है, इसको आप अच्छे से समझ लीजिएगा। सेकेंडरी कि इसको सॉल्व करने का हमारा प्रोसेस क्या रहता है, तो जिस तरह से हम linear equation in two variables में एक्स और वाई की वैल्यू निकालते थे, वहां पर सिमिलर क्वेश्चन आपका होता था। यहां पर हमारा क्या होता था, एक रियल नंबर लिखा होता था five seven eight nine minus eight five by two, इस तरह से हमारे रियल नंबर्स लिखे रहते थे। यहां पर क्या आपका मैट्रिक्स है, बस ये दोनों में डिफरेंस है, हम आपको बता दें। तो इसको इस तरह से आप कनेक्ट कर सकते थे जैसे हम linear equation in two variables की इक्वेशन सॉल्व करते थे आपका एक्स और वाई की वैल्यू निकालने के लिए, सेम प्रोसेस भी रिपीटेड इन दिस क्वेश्चन. इस क्वेश्चन में भी वही प्रोसेस हम रिपीट करने जा रहे हैं, बस यहाँ पर एक्स और वाई वेरिएबल्स की जगह हमारे क्या हो जाएंगे, मैट्रिक्स हो जाएगा, ठीक है ना। और रियल नंबर में जिस तरह से हम ऐड करते थे, यहाँ पर मैट्रिक्स का एडिशन और सब्ट्रैक्शन हमारा हो जाएगा। तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि क्या प्रोसेस हम यूज करने वाले हैं। तो बाय दिस सबसे पहले in linear equation in two variable के क्वेश्चन को जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास दो तीन मेथड्स होते थे, substitution method, elimination method, cross multiplication method, ये सब हम लोग यूज करते थे। उनमें से हम कोई भी एक मेथड यहाँ पर चूज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड को चूज कर रहा हूँ, सिलेक्ट कर रहा हूँ, और हम एलिमिनेशन मेथड से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट हमारा लिखा हुआ, we consider this is our equation number first and this is our equation number second. और उसके बाद जो सेकंड स्टेप हमारा होने वाला है वो हम इसमें जो y का कोएफिशिएंट है इसको हम इक्वल करेंगे। फॉर दैट हम इस इक्वेशन नंबर फर्स्ट में टू का मल्टीप्लाई करेंगे और इक्वेशन नंबर सेकंड में हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री का। तो यहीं पर मैं आपका सिंबल बना दे रहा हूं, यहाँ पर हम टू का मल्टीप्लाई करने वाले हैं और इस इक्वेशन में हम थ्री का मल्टीप्लाई करने वाले हैं, ठीक है ना। क्यों करने वाले हैं आपको लॉजिक आई होप कि समझ में आ गया होगा। तो टू टू या फोर, फोर एक्स प्लस टू थ्री या सिक्स वाई, टू का मल्टीप्लाई कर रहे हैं और टू का मल्टीप्लाई अगर हम मैट्रिक्स में करते हैं तो हम जानते हैं कि टू ईच एलिमेंट यानी हर एक एलिमेंट के साथ उस स्केलर का मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। तो टू का मल्टीप्लाई अगर हर एक एलिमेंट के साथ होगा तो टू टू या फोर, टू थ्री या सिक्स, टू फोर या एट और टू जीरो या जीरो। इसी तरह सेकंड इक्वेशन में थ्री का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, थ्री थ्री या nine x plus three two या सिक्स वाई, टू ईच मल्टीप्लाई के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे अगर थ्री का तो थ्री टू जा सिक्स, माइनस सिक्स, माइनस थ्री और माइनस फिफ्टीन। ईजिली हम इसको कर सकते हैं, आसानी से समझ में आ गया होगा बाई सेम, बिकॉज ऑफ यहाँ पर से, जो आपका y का कोफिशिएंट है उस जो आपका इक्वल है और साइन इसका सेम है, तो हम यहाँ पर क्या ऑन सब्ट्रैक्शन सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ये माइनस का साइन अप्लाई किया जाता था। बड़ी आसानी से समझ सकते हैं इसको। Now six y cancel by six y और फोर माइनस नाइन आपका माइनस फाइव एक्स हो जाएगा। और अगर हम इन दो मैट्रिसेस को सब्ट्रैक्ट कर, करेंगे तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर माइनस सिक्स आसानी से आप डायरेक्टली कर सकते हैं minus two, six minus minus six यानी प्लस ट्वेल्व हो जाएगा आपका, एट माइनस माइनस थ्री यानी दैट मीन्स इलेवन और जीरो माइनस माइनस फिफ्टीन यानी मीन्स फिफ्टीन, ठीक है ना। अब now x equal to minus one upon five, minus two, twelve, eleven and fifteen, ठीक है ना। माइनस वन अपॉन फाइव का मल्टीप्लाई अगर हम इसमें करते हैं तो बड़ी आसानी से समझ सकते हैं, तो ये आपका हो जाएगा two upon five, minus twelve upon five, minus eleven upon five and minus three. ये हमारी यहाँ पर x की वैल्यू हो गई, ओके। अब x की वैल्यू क्या करेंगे, सेम प्रोसेस से, ठीक है ना। x की वैल्यू हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट और सेकंड में किसी में भी सब्सटीट्यूट इसको हम कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इस इक्वेशन नंबर फर्स्ट में इसको पॉज करके वीडियो को आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा, मैं इरेज कर दे रहा हूँ, यहाँ पर स्पेस बना लेता हूँ कुछ, ठीक है। तो फ्रॉम फर्स्ट, फर्स्ट में अगर हम रखेंगे टू, एक्स की वैल्यू हमारे पास two upon five, minus twelve upon five, minus eleven upon five और माइनस थ्री ये रहने वाली है, plus three y equal to two three four zero, okay. अब हम टू का मल्टीप्लाई कर देंगे, same process, two four upon five minus twenty four upon five minus twenty two upon five और minus six plus three y equal to two three and four zero. Transfer करेंगे सेम प्रोसेस जैसा हम एल्जेब्रा में करते हैं, three y equal to two four three zero minus four upon five minus twenty four upon five minus twenty two upon five and minus six, ठीक है ना। Now three y equal to two minus four upon five, three plus twenty four upon five, Four plus twenty two upon five and zero plus six हो जाएगा ये आपका, ठीक है ना। That means three y equal to five two जा टेन यानी six upon five, five three जा फिफ्टीन और ट्वेंटी फोर, आई होप कि थर्टी नाइन अपॉन हो जाएगा, आई थिंक फाइव थ्री या फिफ्टीन, ओके ठीक है, फाइव फोर जा ट्वेंटी यानी फोर्टी टू अपॉन फाइव और सिक्स, तो y equal to one upon three, six upon three को आप अपॉन में भेजेंगे तो वन अपॉन थ्री हो जाएगा, six upon five, thirty nine upon five, forty two upon five and six. और आफ्टर दैट अगर हम वन अपॉन थ्री का मल्टीप्लाई करते हैं तो यह बन जाएगा आपका two upon five, thirteen upon five and three one जा थ्री फोर जा twelve, fourteen upon five and three two जा six. This is value of y. बड़ी आसानी से हमने इसको कर लिया। आई थिंक इसमें कहीं कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आई होगी। इसको आप दोबारा से रिपीट करके अपने आप से खुद से क्वेश्चन कर सकते हैं। बड़े आसान से क्वेश्चन है, आसानी से इसको आप समझ सकते हैं। इसी तरह से हम क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ अपने चलते हैं। ये क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा क्या है, अगर इसको आप नोट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पॉज करके इसको आसानी से आप नोट कर लें और उसके बाद खुद से भी सॉल्व करके देख लें, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, बड़े ही आसान से क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखिए हम आपको बता दें, यहाँ पर मैट्रिक्स ए और आई आपका गिवन है, I the identity matrix of order two given है यहाँ पर, और फाइंड के, के यहाँ पर बताना so that A square equal to K A minus two I. तो सबसे पहले जो हमारी लाइन ऑफ थिंकिंग है, यानी इस इक्वेशन में जो यानी A square equal to K A minus two I दिया हुआ है, यहाँ पर हम वैल्यू ए आई और ए स्क्वायर की पुट करेंगे तो हमारे पास ए और आई की तो वैल्यू है, बट ए स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास नहीं है। तो firstly we find the value of A. सबसे पहले हम ए की वैल्यू फाइंड आउट करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है ना, ए स्क्वायर की, सॉरी। तो ए स्क्वायर की value we can write A square equal to A into A, बड़ी आसानी से आपको पता है, three four minus two and minus two, same three four minus two minus two. Multiplication बड़ी आसानी से आप कर सकते हैं, थ्री थ्री या नाइन माइनस एट हो जाएगा आपका, माइनस सिक्स और ये आपका प्लस फोर, फोर थ्री या ट्वेल्व माइनस एट और माइनस एट और प्लस फोर, ठीक है ना। कैलकुलेशन आप खुद से इसको चेक कर लीजिएगा। नाउ नाइन माइनस एट यानी वन माइनस टू फोर और माइनस फोर, ये हमारे पास ए स्क्वायर की वैल्यू आ गई, ठीक है ना। अब भी है हमारे पास एक इक्वेशन है, हमें के की वैल्यू तो निकालनी है, बट ये रिलेशन हमें गिवन है कि A square equal to K A minus two I के इक्वल आपके होगा, ठीक है ना। तो A square equal to K A minus two I, तो A square definitely one four minus two minus four, K A की वैल्यू हो जाएगी आपके पास three minus two four minus two minus two और I one zero zero one. देखिए आप यहाँ पर देख रहे होंगे, यहाँ पर जो के है ये मैट्रिक्स भी पॉसिबल है, मैं आपको बता देता हूँ के कोई मैट्रिक्स भी हो सकता है और के कोई स्केलर भी हो सकता है, दोनों ही पॉसिबिलिटीज हैं। क्योंकि अगर हम के स्केलर रखते हैं और के का मल्टीप्लाई अगर ईच एलिमेंट के साथ हो जाएगा और इन दोनों का सब्ट्रैक्शन भी हमें टू बाई टू का मैट्रिक्स ही मिलने वाला है, और लेफ्ट साइड में भी आपका टू बाई टू का मैट्रिक्स है, तो ये के आपका एज ए स्केलर भी इसको वेरीफाई करेगा। दूसरा सेकंड थिंग, अगर हम इसको कोई मैट्रिक्स कंसीडर करते हैं, ठीक है ना, तब भी आपका टू ऑर्डर का भी मैट्रिक्स कंसीडर कर सकते हैं, या मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई होने के बाद यहाँ पर टू ऑर्डर का मिलना चाहिए, तो टू ऑर्डर का आपको मैट्रिक्स तभी मिलेगा जब हमारा के टू ऑर्डर का मैट्रिक्स होगा। यहाँ पर आपका जो मैट्रिक्स है टू ऑर्डर का होना चाहिए, टू का मतलब टू इंटू टू ऑर्डर का, टू इंटू टू ऑर्डर का मैट्रिक्स होगा तभी ये दोनों आपके सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं या फिर ऐड हो सकते हैं।
अब उसके लिए के भी हमारा टू ऑर्डर का मैट्रिक्स होना चाहिए। तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि के हमारा जो है वो ऑर्डर टू का मैट्रिक्स यानी टू बाई टू ऑर्डर का मैट्रिक्स यहाँ पर हो जाए। तो आप कहेंगे सर हमें टू बाई टू का इसका मैट्रिक्स कंसीडर करना है या फिर हमें जो है इसको स्केलर कंसीडर करना है। मैं आपको बता दूं क्वेश्चन जब ये लिखा था तो क्वेश्चन में यहाँ पर स्मॉल लेटर में ये के लिखा गया था, और अगर के स्मॉल लेटर में है that means के स्केलर है। इसको आपको नोट, ध्यान रखना है, नोट करके रखना है इसको कहीं ना कहीं, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। इस क्वेश्चन में कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है कि हमारा स्केलर है या मैट्रिक्स है। तो एक आपका मैं आपको बता दूं स्टैंडर्ड फॉर्म होती है लिखने की कि अगर कोई भी आपका जो इंग्लिश अल्फाबेट है वो अगर स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है तो that means वो स्केलर को रिप्रेजेंट करता है, और अगर कैपिटल लेटर में लिखा गया है तो वो आपके मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पे जो एक्स और वाई लिखे हुए हैं कैपिटल लेटर्स में, इसको तो हमने वैसे भी ओरली भी वेरीफाई कर लिया था, बट यहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज हैं आपकी। वहाँ पर तो पॉसिबिलिटी बनी नहीं रही थी कि एक्स हमारा स्केलर हो जाएगा या वाई हमारा स्केलर होगा, बट इस क्वेश्चन में अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर तो आपकी पॉसिबिलिटी है बहुत कि, कि हमारा मैट्रिक्स भी पॉसिबल है टू इंटू टू ऑर्डर का, और सेकंड आपका जो है वो क्या स्केलर भी पॉसिबल है। तो स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है इसीलिए हमने इसको स्केलर कंसीडर कर लिया, इसको आपको ध्यान रखना है। आप कहेंगे सर अगर हम मैट्रिक्स से करना चाहें तो इसको कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन वहां पर जो आपका ये क्वेश्चन है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, हम आपको बता दें, क्योंकि ऑब्वियसली आप इसको बड़ी आसानी से समझ सकते हैं कि यहाँ पर आपको कि अगर टू ऑर्डर का मैट्रिक्स अगर कंसिडर करना है तो यहाँ पर फोर वेरिएबल्स आएंगे, फोर वेरिएबल्स के बाद हमारी फोर इक्वेशंस बनेंगी, फिर उनको हम सॉल्व करेंगे और उसके बाद जो हमारा आंसर मिलेगा वो ये मिलने वाला है। तो पॉसिबिलिटी है, हो सकता है, बट इस क्वेश्चन में के हमारा जो है वो स्केलर है because of के हमारा स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है, इसको आपको ध्यान रखना है। तो मैंने यहां पर ये आपको बता दिया है। तो बाय this अगर इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, because of यहाँ पर लेफ्ट साइड में मैट्रिक्स है तो राइट साइड में भी मैट्रिक्स होगा, और राइट साइड में जब आपका सिंगल मैट्रिक्स बन जाता है, इसको आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर तो अभी कंपेयर नहीं कर सकते हैं आप। करने क्या वाले प्रोसेस क्या यूज होने वाला है भाई, के में हमें कम से कम एटलीस्ट वन इक्वेशन चाहिए होगी। तो प्रोसेस क्या हमारा है कि राइट साइड में भी हम के में एक यहाँ पर मैट्रिक्स जनरेट करेंगे। तो मैट्रिक्स जनरेट करने के लिए जो आपके टू टर्म्स हैं इसको वन टर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा अगर हमें सिंगल मैट्रिक्स चाहिए। तो बड़ी आसानी से हम इसको कर सकते हैं। वन फोर एडिशन हमें आता है, सीखा हुआ है हम लोगों ने addition, one four minus two minus four, यहाँ पर थ्री के और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, आसानी समझ सकते हैं, थ्री के और इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट माइनस टू, यहाँ पर माइनस टू के, फोर के और आपका माइनस टू के माइनस टू, ठीक है ना। अब आप कंपेयर करिए, ऑन कंपेयरिंग, तो यहाँ से थ्री के माइनस टू इक्वल टू अगर हम वन लेते हैं तो के की वैल्यू वन आएगी। आप आसानी समझ सकते हैं, के इक्वल टू अगर हम वन रखते हैं तो ये वेरीफाई करेगा, के की वैल्यू यहाँ पर वन रखते हैं तो ये माइनस टू भी वेरीफाई करेगा। के इक्वल टू वन अगर हम पुट करते हैं फोर के इक्वल टू फोर से तो के इक्वल टू वन आ जाएगा। सिमिलरली अगर के इक्वल टू माइनस वन यहाँ पे के इक्वल टू वन पुट करते हैं तो ये भी वेरीफाई करेगा। तो ऑन कंपेयरिंग आसानी से हम कह सकते हैं के की वैल्यू हमारी क्या आने वाली है, वन आने वाली है।
कई बार क्या है, अगर आप ध्यान रखिएगा, सपोज that के की वैल्यू यहाँ से तो वन आ रही है बट सेकंड टर्म से आपकी वन नहीं आ रही है, तो ये सेटिस्फाई नहीं होगा, इसको भी आपको ध्यान रखना है। तो जो भी आपकी के की वैल्यू यहाँ पर मिलने वाली है उसको हम राइट साइड में टू ईच टर्म, यहाँ पे जितने भी एलिमेंट्स लिखे हुए हैं, टर्म लिखे हुए हैं, उसके साथ हमें उसको वेरीफाई जरूर करना पड़ेगा। और के की वैल्यू हर एक टर्म को वेरीफाई कर रही है, then K equal to that value, वो वैल्यू होने वाली है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो के इक्वल टू वन ये तभी हो सकता है जब के की वैल्यू वन रखने पर ये हमारा same as left hand side वाला मैट्रिक्स अगर मिल जाता है। किसी एक एलिमेंट के साथ भी अगर ये वेरीफाई नहीं हो रही है तो वो वैल्यू के की हम नहीं ले सकते, इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। I hope कि क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको समझ में आ गया होगा। हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की यहाँ पर कि कैसे करने वाले हैं। अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेंदी भी है और ध्यान से आपको समझना पड़ेगा। मैट्रिक्स multiplication पर ही बेस्ड है ये क्वेश्चन। आप यहाँ पर देख रहे होंगे यहाँ पर ए एक मैट्रिक्स गिवन है, आई भी आपको दिया गया है one zero zero one and so that I plus A equal to I minus A और that matrix, ये मल्टीप्लाई है आपका। देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो जो हम लेफ्ट राइट में वेरीफाई करने वाले हैं, हमारे पास आई की वैल्यू भी है, ए की वैल्यू है, तो हमें अलग से कोई वैल्यू फाइंड आउट नहीं करनी पड़ेगी। जैसा कि आपने देखा था क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमें ए स्क्वायर की वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी पड़ी थी पहले, ठीक है ना। बट इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो जो हमारा लाइन ऑफ थिंकिंग है वही है कि हम सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड को सिंप्लीफाई करेंगे, राइट हैंड साइड को सिंप्लीफाई करेंगे and then we compare left hand side and right hand side. अगर वो दोनों इक्वल वैल्यू हो जाती है तो ये हमारा स्टेटमेंट भी जो है वो वेरीफाई हो जाएगा। ओके, तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड की। यहाँ पर I plus A, I one zero zero one और प्लस ए हमारा जो है वो cos sorry sorry zero minus tan alpha by two, tan alpha by two and zero. Adding अगर हम करते हैं इसको तो one minus tan alpha by two, tan alpha by two और ये हमारा वन, ठीक है ना। ये लेफ्ट हैंड साइड हमारा ये इक्वेशन फर्स्ट भी बोल सकते हैं हम इसको, ठीक है ना। ये लेफ्ट हैंड साइड हमारा सिंप्लीफाई हो गया, उसके बाद हमें कुछ करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है ना। ये ऐड हो गया और मैट्रिक्स बन गया यहाँ पर। अब हम सिंप्लीफाई करने वाले हैं राइट हैंड साइड को। Right hand side I minus A और ये मैट्रिक्स दिया हुआ आपको cos alpha minus sine alpha, sine alpha and cos alpha, ठीक है ना। वैल्यू रख ली। सबसे पहले हम आई की वैल्यू रख रहे हैं यहाँ पर, ये टर्म जो आई माइनस है उसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, उसके बाद जो मैट्रिक्स मिलने वाला है उसका मल्टीप्लाई करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो आई हमारा जो है फिर से one zero zero one minus A हमारा दिया गया matrix zero minus tan alpha by two, tan alpha by two and zero, ठीक है ना। और इसको हमने एक ब्रैकेट में क्लोज कर लिया और यहाँ पर आपका जो है वो cos alpha minus sine alpha, sine alpha और कॉस अल्फा, ठीक है ना। इसको हम ऐड कर रहे हैं, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं यहाँ पर, तो आसानी से one tan alpha by two, Zero minus tan alpha by two and one minus zero one, ठीक है ना। अच्छा, इसमें थोड़ा सा ये कॉस अल्फा साइन अल्फा यहाँ पर दिए गए हैं, इसमें थोड़ा सा आपको सिंप्लीफाई करके बता देता हूँ, या जो हमारी लाइन ऑफ थिंकिंग होगी इसको सिंप्लीफाई कैसे करेंगे उसके बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। अच्छा देखिए, जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है ये कंप्लीटली हमारा टेन में, यहाँ पर आपके स्केलर लिखे हुए हैं और जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है वो कंप्लीटली टेन में कन्वर्ट है। ओके, और अगर हम इसको यहाँ पर जो आपका जो मैट्रिक्स जो अभी हमें मिला ये भी टेन में कन्वर्ट है, बट ये वाला जो मैट्रिक्स दिया हुआ है इसके अंदर के जो एलिमेंट्स हैं वो साइन और कॉस में है। तो पहली तो हमारी जो लाइन ऑफ थिंकिंग होगी वो ये होगी कि इन साइन कॉस को अगर इफ पॉसिबल तो हम इसको टेन में कन्वर्ट कर लें। अगर कोई फॉर्मूला है, कोई आइडेंटिटी है, तो हम इसको पहले टेन में कन्वर्ट कर लें तो हमारे लिए चीज़ें आसान होने वाली हैं, क्योंकि जो इक्वेशन नंबर फर्स्ट या लेफ्ट हैंड साइड हमारी जो है वो कंप्लीटली टेन के टर्म्स में है। अगर हम इसको साइन में यहाँ पर रख भी रहे हैं सपोज that और सिंप्लीफाई कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो फाइनली हमें कंपेयरिंग के लिए करना तो टेन में ही कन्वर्ट पड़ेगा, क्योंकि हम ऐसा तो नहीं ये साइन में है और ये टेन में है और इसके बाद हम बता दें कि ये दोनों इक्वल है। भाई अगर हमारी राइट हैंड साइड एग्जैक्टली यही वाली मैट्रिक्स बनेगी then left hand side equal to right hand side, और यहाँ पर जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है वो क्या है, टेन के टर्म्स में है। तो जो हमारी लाइन ऑफ थिंकिंग है, या फिर हम कॉस अल्फा और साइन अल्फा को क्यों हम टेन में कन्वर्ट करेंगे अगर कोई आइडेंटिटी है तो हम इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं, ठीक है। कॉस अल्फा की आपको याद होगी टेन के टर्म्स में आइडेंटिटी, तो cos two theta equal to होता था, मैं आपको यहाँ पर लिख कर दिखा देता हूँ, cos two theta equal to one minus tan square theta upon one plus tan square theta. और साइन टू थीटा की जो टेन के टर्म्स में आइडेंटिटी होती थी क्लास इलेवेंथ ट्रिग्नोमेट्री, अगर आप रिकॉल कर रहे हो, two tan theta upon one plus tan square theta. अगर यहाँ पर टू नहीं है तो यहाँ पर थीटा बाई टू हो जाएगा, एंगल हाफ हो जाता है। तो बाई this बड़ी आसानी से समझ सकते हैं कि cos theta equal to one minus tan square theta by two और upon one plus tan square theta by two use करने वाले हैं, और sine theta equal to two tan theta by two upon one plus tan square theta by two यहाँ पर आइडेंटिटी यूज करने हैं। और ऐसा हम क्यों कर रहे हैं इसको मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं कि हमारी जो लाइन ऑफ थिंकिंग है वो क्या है या किस तरह से हम इसको कर रहे हैं। मल्टीप्लाई हम साइन कॉस के टर्म्स में भी कर सकते हैं, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, बड़ी आसानी से कर लेंगे, ठीक है ना। But due to left hand side, इसको मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दिया, आई, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। तो फिर से देखिए आप यहाँ पर कॉस अल्फा की जो हम वैल्यू फॉर्मूला यूज करेंगे one minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two, और साइन के लिए minus two tan alpha by two upon one plus tan square alpha by two, sine के लिए फिर से two tan alpha by two upon one plus tan square alpha by two, ठीक है ना। कॉस के लिए फिर से आपका one minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two, ये आपका यहाँ पर वैल्यू आ गई, सॉरी सॉरी कंप्लीटली, ठीक है ना। अब यहाँ पर हम क्या मल्टीप्लाई करने वाले हैं, थोड़ा सा स्पेस बना लेते हैं, ऊपर से इरेज कर देते हैं इसको हम। लेफ्ट हैंड साइड को आप याद रखिएगा, इसको भी इरेज कर सकता हूँ, ठीक है, इस स्टेप की जरूरत है सिर्फ हमें, इसी को बना के रखते हैं। तो देखिए मल्टीप्लाई हम लोगों को पता है, वन का मल्टीप्लाई वन माइनस के साथ, तो one minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two plus tan alpha by two का मल्टीप्लाई हमारा इसके साथ हो जाएगा, तो two tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two, ठीक है ना। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम के साथ, इसी साथ फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम के साथ वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो two tan alpha by two upon one plus tan square alpha by two, और टेन अल्फा बाई टू का मल्टीप्लाई इसके साथ अगर हम कर रहे हैं तो प्लस टेन अल्फा का मल्टीप्लाई न्यूमरेटर में अगर हम करते हैं तो tan alpha by two minus, थोड़ा सा लेंदी हो रहा है यहाँ पर, कोई नहीं, वन माइनस, हाँ ठीक है, टेन का वन के साथ, ठीक है, माइनस ही आएगा, tan cube alpha by two upon one plus tan square alpha by two. Okay, second row का स्टार्ट करेंगे इसी तरह, minus tan alpha by two का करेंगे तो minus tan alpha by two numerator में, और ये आपका plus tan cube alpha by two upon one plus tan square alpha by two, ठीक है ना। वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो two tan alpha by two upon one plus tan square alpha by two, ठीक है ना। ओके, सेकंड और सेकंड कॉलम के साथ माइनस टेन का इसके साथ अगर हम करते हैं मल्टीप्लाई सेम, तो माइनस फर्स्ट का फर्स्ट के साथ प्लस हो जाएगा, sorry, two tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two, और वन का मल्टीप्लाई अगर हम कर रहे हैं तो plus one minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two. Okay, simple C calculation है, सिर्फ आपको ये टर्म्स लेंदी बन रहे हैं, बाकी कुछ ऐसा नहीं है जो आप नहीं कर सकते, बड़ी आसानी से आ जाने वाला है यहाँ पर, ठीक है ना। तो आप देखिए न्यूमरेटर से हमें अगर हम ऐड करते हैं one minus tan square alpha by two plus, तो वन तो वन ही रहने वाला है, और plus tan square alpha by two ये बन जाएगा आपका, ठीक है ना। तो यहाँ पर one plus tan square alpha by two, ठीक है। अब हम इसको अगर सिंप्लीफाई कर रहे हैं तो देखिए जरा डिनोमिनेटर तो वही है यहाँ पर एलसीएम वही, तो minus two tan alpha by two और प्लस का टेन, तो minus tan alpha by two हो जाएगा, यहाँ पर अलग से लिख रहा हूँ, और minus tan cube alpha by two, minus tan alpha by two अगर हम कॉमन लेंगे इसमें बड़ी आसानी से समझ सकते हैं यहाँ पर, तो ब्रैकेट के अंदर one plus tan square alpha by two, और डिनोमिनेटर में भी आपका जो है वो one plus tan square alpha by two बनने वाला है, ठीक है ना। कि नाउ नेक्स्ट आपका minus tan alpha by two और plus two tan alpha by two, ये देखिए आप डिनोमिनेटर सेम है तो आपका अगर हम लाइक टर्म्स को ऐड करेंगे तो टेन अल्फा बाई टू बच जाएगा हमारे पास यहाँ पर, और प्लस का tan cube alpha by two बच जाएगा। अगर हम इसमें tan alpha by two common लेंगे तो बड़ी आसानी से आप समझ सकते हैं कि one plus tan square alpha by two. तो फाइनली हमारा यहाँ पर क्या सिंप्लीफाई होकर क्या बचने वाला है, टेन अल्फा बाई टू और one plus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two. Okay, next आपका वन तो वन है ही यहाँ पर, डिनोमिनेटर सेम है यहाँ, ठीक है ना। अगर कंफ्यूजन हो रहा हो आपको सेपरेट्स देखने में तो आप देख सकते हैं, ये एक स्टेप ऊपर लिखा हुआ और ये मैट्रिक्स नीचे आ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर two tan square alpha by two और माइनस यानी प्लस का tan square alpha by two और upon one plus tan square alpha by two. Okay, यहाँ पर ये मैट्रिक्स बन गया। अब ये वन प्लस से वन प्लस ये कैंसिल हो जाएगा, इसको इरेज कर दे रहा हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर कैंसिल होगा वन, ये भी ब्रैकेट कैंसिल हो जाएगा minus tan alpha by two, ये भी ब्रैकेट यहाँ से कैंसिल हो जाएगा वन प्लस टेन स्क्वायर से one plus tan square in tan alpha by two, और ये आपका यहाँ पर वन। आप कंपेयर कर सकते हैं यहाँ पर, this is our equation number second हो जाएगी यहाँ पर राइट हैंड साइड। तो from first and second left hand side equal to right hand side. आप वीडियो रिवाइंड करके देखिएगा कि जो हमारी इक्वेशन नंबर फर्स्ट थी वो भी यही जनरेट हुई थी, ठीक है ना। बड़ी आसानी से क्वेश्चन हमारा हो गया। उसके बाद मैं क्वेश्चन नंबर फोर की यहाँ पर बात करने वाला हूँ कि क्या है हमारा। इसको मैं इरेज कर देता हूँ, थोड़ा सा स्पेस बन जाएगा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। अगर इसको आप नोट करना चाहते हैं तो वीडियो पॉज करके आप इसको नोट भी कर सकते हैं, ठीक है ना। Okay, now what is question number four. Question number four थोड़ा सा एप्लीकेशन बेस्ड हमारा ये क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों ने जो पहले भी किए हुए हैं, हम आपको बता दें, ये कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट के क्वेश्चंस इस तरह से बनते थे, बट इस क्वेश्चन को हम मैट्रिक्स multiplication की हेल्प से सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है ना। तो क्वेश्चन क्या है, इन शॉर्ट मैंने शॉर्ट में लिखा हुआ है, बुक्स में थोड़ा डिफरेंट टाइप से लिखा होता है कि we have total amount thirty thousand, ठीक है ना। हमारे पास टोटल थर्टी थाउजेंड का अमाउंट है और invest in two types of bonds A and B. हमें दो बॉन्ड्स ए और बी में इसको क्या करना है, इन्वेस्ट करना है टोटल अमाउंट थर्टी थाउजेंड को। ओके, नेक्स्ट लिखा हुआ है bond A paid five, five percent interest per annum. जो बॉन्ड ए है हमें वो फाइव परसेंट इंटरेस्ट देता है और बॉन्ड बी जो है वो सेवन परसेंट इंटरेस्ट देता है, ठीक है ना, पर एनम। अब इसमें लिखा हुआ है कि अगर आपको total interest rupees eighteen hundred यानी वन थाउजेंड एट हंड्रेड अगर मिलता है, ओके, अगर टोटल इंटरेस्ट आपको दे रखा है वन एट डबल जीरो अगर मिल रहा है, ये सेकंड पार्ट है, मैं फर्स्ट पार्ट की बात कर रहा हूँ, तो हमें जो बॉन्ड्स ए और बी में जो हमारा इन्वेस्टमेंट होगा वो क्या होगा। Find the investment of bond A and bond B if we have total interest after one year rupees one eight double zero, यानी कि एटीन हंड्रेड मिल रहा है। क्वेश्चन आई होप कि समझ में आ गया होगा। तो टोटल चूंकि हमारे पास अमाउंट थर्टी थाउजेंड का है and we consider investment let investment in bond A, ये हमारा रुपीज एक्स कंसीडर किया, तो therefore investment in bond B हमारा क्या हो जाएगा, rupees thirty thousand minus X. इसको बड़ी आसानी से समझ सकते हैं, यहाँ पर कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। ओके, अच्छा, इंटरेस्ट का या सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, P into R into T upon hundred, ये फॉर्मूला होता है, या फिर आर अपॉन हंड्रेड परसेंटेज को कन्वर्ट करते हैं, इस तरह से भी इसको लिख सकते हैं, P into R upon hundred इंटू टी, ये भी हमारा फॉर्मूला होता है, ठीक है ना। तो अगर मैं फर्स्ट केस की आपसे बात करता हूं तो हमें जो है वो 1800, यानी और ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को जो हमें है वो मैट्रिक्स multiplication का यूज करके करना है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है यूजिंग मैट्रिक्स multiplication, ठीक है ना। वैसे तो हम अलग-अलग फाइंड आउट कर सकते हैं इसको इक्वेशन वगैरह बना के, और भी मेथड्स हैं हमारे, but we use here matrix multiplication, matrix multiplication का यूज करना है। तो सबसे पहले जो हमारा एस आई यानी सिंपल इंटरेस्ट है वो हमने वन एट डबल जीरो लिख लिया in case of first. Okay, principal की अगर मैं बात करूं, ठीक है ना, यहाँ पर भी ऑब्वियस सी बात है कुछ मैट्रिक्स हमें यहाँ पर मिलेंगे, जो भी मैट्रिक्स यहाँ पर मिलने वाले वन टू थ्री जो भी आपका ही है, ठीक है ना। बट फाइनली जो हमें मैट्रिक्स मिलेगा उसका ऑर्डर वन इंटू वन ही होना चाहिए। क्यों होना चाहिए कि लेफ्ट साइड में अगर वन इंटू वन ऑर्डर का मैट्रिक्स है तो राइट साइड में भी हमें वन इंटू वन ऑर्डर का मैट्रिक्स मिलना चाहिए। और मैट्रिक्स में मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से दो मैट्रिक्स का multiplication वन इंटू वन मिलेगा, ये भी मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है ना। कि जो मैट्रिक्स multiplication का रूल है, सपोज that यहाँ पर हमने ए लिया और दूसरा बी लिया हुआ है। अगर हमें वन इंटू वन ऑर्डर का मैट्रिक्स चाहिए तो यहाँ पर चाहे जो भी हो, यहाँ पर वन ही होना चाहिए, क्योंकि ऑर्डर जो है वो इस तरह से बनता है। और यहाँ पर इसकी हेल्प से हम ये पता करते हैं कि जो multiplication है वो डिफाइन है। अगर ये नंबर और ये नंबर अगर हमारा सेम है then we can say that कि multiplication हमारा डिफाइन है। और अगर ये दिया हुआ है यहाँ से वन और वन है, इससे हम ऑर्डर को डिफाइन करते हैं, ठीक है ना, ऑर्डर हमारा क्या होने वाला है। तो अगर किसी भी मैट्रिक्स का रो वन है तो उसको हम कैसे लिखेंगे, रो वन होने का मतलब हॉरिजेंटली। हॉरिजेंटल जो मैट्रिक्स होते हैं, इससे पहले मैंने टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में आपको बताया था कि अगर किसी भी मैट्रिक्स में अगर एक ही रो है तो उसको हम हॉरिजेंटल रो बोलते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर वन कॉलम है तो ये आपका वर्टिकल आपका मैट्रिक्स हो जाएगा। यानी फर्स्ट मैट्रिक्स हमारा क्या बनना चाहिए, हॉरिजेंटल, जिसको आप रो मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं, और सेकंड हमारा क्या बनना चाहिए, वर्टिकल। इसको आपको इंपॉर्टेंटली ध्यान रखना। अगर आपको फाइनली वन इंटू वन का मैट्रिक्स चाहिए मैट्रिक्स multiplication के बाद, तो अगर दो मैट्रिक्स आपके लिखे हुए हैं तो पहला मैट्रिक्स जो आपका है वो हॉरिजेंटल मैट्रिक्स होना चाहिए और दूसरा मैट्रिक्स आपका वर्टिकल मैट्रिक्स होना चाहिए। इसको आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर अब हम प्रिंसिपल अमाउंट की बात कर रहे हैं, यहाँ पर चूंकि पी की वैल्यू रख रहे हैं और पी की वैल्यू हमारे पास क्या है, एक्स और थर्टी थाउजेंड माइनस एक्स। तो यहाँ पर हम इसको हॉरिजेंटली लिखेंगे। I hope कि ये आपको रीजन समझ में आ गया होगा इस तरह से, ठीक है ना। और आर की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपका जो बॉन्ड ए है, जो एक्स मैंने यहां पर लिखा हुआ है, इसमें फाइव परसेंट का इंटरेस्ट है और सेकंड में सेवन परसेंट का, तो फाइव अपॉन हंड्रेड और seven upon hundred, R upon hundred. और यहाँ पर जो टी लिखा हुआ है, because of यहाँ पर हम वन ईयर के लिए निकाल रहे हैं, ये हमारे इंटरेस्ट वन ईयर के लिए मिला हुआ है, तो ये हमारा टी क्या हो जाएगा, <clears throat> वन हो जाएगा। और वन का मतलब आई हम यहाँ पर लिखेंगे आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और because of identity matrix हमारा स्क्वायर मैट्रिक्स होता है तो हम यहाँ पर इसको लिख भी नहीं सकते, ठीक है ना। यहाँ पर टी को हम यहाँ पर नहीं लिख रहे हैं, रीजन नहीं समझ में आया होगा I hope आपको, क्योंकि यहाँ पर जो हम इंटरेस्ट निकालने वाले हैं फॉर वन ईयर के लिए निकालने वाले हैं, तो टी की वैल्यू हमारी क्या बनने वाली है, वो वन बनने वाली है, ठीक है ना। इसीलिए हम अगर वन का मल्टीप्लाई अगर हम कहीं पर भी किसी मैट्रिक्स में करते हैं तो फिर वो वही वैल्यू हमें मिल जाती है, जैसे एलजेब्रा में होता है। तो यहाँ पर हम टी की वैल्यू यहाँ पर पुट नहीं करेंगे, इसका आपको ध्यान रखना है। पी और आर से ही हमारा जो है वो काम चलने वाला है यहाँ पर। ओके, समझ में आ गया होगा I hope ये आपको। तो यहाँ पर अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो आप देखिए यहाँ पर वन एट डबल जीरो और ये आपका एक्स का मल्टीप्लाई, तो ये आपका हो जाएगा five point hundred x plus थर्टी थाउजेंड का मल्टीप्लाई तो thirty thousand minus x into seven upon hundred, ये हमारा वन एलिमेंट हुआ और ये भी वन इंटू वन ऑर्डर का मैट्रिक्स है और ये भी हमारा वन इंटू वन ऑर्डर का मैट्रिक्स है। कंपेयर कर सकते हैं आप। कंपेयर करने का मीन्स हो गया आपका five upon hundred x plus thirty thousand minus x into hundred. Common ले सकते हैं आप इसको, कैलकुलेशन करके एक्स की वैल्यू हमें बड़ी आसानी से मिलने वाली है, आप कर लीजिएगा इसको। वन अपॉन हंड्रेड कॉमन ले लिया, five x plus twenty one one two three four minus seven x, ठीक है ना। इसको कैलकुलेट कर लीजिए आप अपने आप से। Minus two x plus two one one two three, तो two x equal to three thousand हो जाएगा आई थिंक। तो x equal to sorry thirty thousand, two x zero four zero three zero आ जाएंगे, सॉरी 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 ये फोर जीरो है, सॉरी सॉरी थर्टी थाउजेंड हो जाएगा आपका। ठीक, कैलकुलेशन आप कर लीजिएगा, नो मैटर। ये आपका यहाँ पर फिफ्टीन थाउजेंड बन जाने वाला एक्स की वैल्यू, ठीक है ना। एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आ गई यहाँ पर, कैलकुलेशन है, नो मैटर, आप आसानी से कर सकते हैं, इसमें आसानी से आप समझ सकते हैं इन चीज़ों को, तो मैंने बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया हुआ है। तो यानी कि इन्वेस्टमेंट इन बॉन्ड ए कितना हो जाएगा, रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड का। इसी तरह से अगर हम यहाँ पर एक्स की फिफ्टीन थाउजेंड वैल्यू रखेंगे तो थर्टीन थाउजेंड माइनस फिफ्टीन थाउजेंड, यानी ये भी आपका फिफ्टीन थाउजेंड। यानी फाइनली अगर हमें वन एट डबल जीरो का इंटरेस्ट चाहिए तो बॉन्ड ए में भी हमें फिफ्टीन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और बॉन्ड बी में भी अगर हमें फिफ्टीन थाउजेंड का इन्वेस्ट करना पड़ेगा, अगर टोटल अमाउंट हमारे पास थर्टी थाउजेंड का है और बॉन्ड ए और बॉन्ड बी में अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है फाइव परसेंट और सेवन परसेंट पर एनम रेस्पेक्टिवली आपको दिया गया। इसी तरह से जो इसका सेकंड पार्ट है यहाँ पर टू थाउजेंड का, बस केवल आपको वन एट डबल जीरो की जगह पर टू थाउजेंड रख के उसकी आप कैलकुलेशन बड़ी आसानी से कर सकते हैं। आई होप कि ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो आपको समझ में आ गए होंगे, और अगर समझ में आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और उसके बाद बेल आइकन बिल्कुल दबाइएगा, जिससे कि हम आगे आपको लिए वीडियो अगर बनाते हैं तो वो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचते रहें और वो सबसे पहले आप उन वीडियो को देख पाएँ। Thank you.